अस्सलाम वालेकुम, welcome back to iTeachStuff। मेरा नाम है Aamir Bhagat और आज हम बात करेंगे डिग्री वर्सेस स्किल, जो आजकल बहुत हॉट टॉपिक चल रहा है। वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा बैकग्राउंड जो है वो मैं आपको पहले बताऊंगा, लेकिन इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि भाई ये सिर्फ मेरा पर्सपेक्टिव है डिग्री वर्सेस स्किल की बहस में, डिबेट में, because debate होना अच्छी बात है ताकि लोगों को अपने पर्सपेक्टिव समझ में आने चाहिए। ये नो वेयर मैंने जजमेंट दे दी है कि ये ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, नहीं, हमने न्यूट्रल, ये मेरा पर्सपेक्टिव है because मेरी जो फील्ड है वो स्किल बेस्ड है और मैंने इसमें डिग्री की हुई है, तो I think मुझे थोड़ा सा इसमें है एज बोलने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेरे बारे में। मेरा नाम Aamir Bhagat है। मैंने इकरा यूनिवर्सिटी से बैचलर्स इन मीडिया साइंसेस किया हुआ है। 2016 में मेरा ख़त्म हुआ था, मैंने बहुत डिले किया था अपना बैचलर्स, बट मेरे जो बैचलर्स किया है वो क्या है, bachelors in media sciences specialization in animation. तो भाई सीन ये है कि एनिमेशन जो फील्ड है वो स्किल बेस्ड फील्ड है। आप इसमें प्रैक्टिस बहुत करते हैं, आप चीज़ें सीखते हैं, आप इवन ऑनलाइन जाके पूरा जो है एनिमेशन सीख सकते हैं, जिसमें थ्री डी मैक्स का हो सकता है, माया हो सकता है, आफ्टर इफेक्ट हो सकता है, प्रीमियर हो सकती है, तमाम चीज़ें होती हैं। तो ये चीज़ें आप स्किल बेस्ड आराम से सीख सकते हैं। ये हमने सीखा यूनिवर्सिटी में जाके। यूनिवर्सिटी में हमने जो है लोगों के साथ पढ़ा, बच्चों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ पढ़ा, टीचर्स ने पढ़ाया, हम आते थे, पढ़ते थे, जाते थे घर, पूरा प्रोसेस था, चार साल तक ये प्रोसेस चला और ये हमने डिग्री कंप्लीट किया और इसके बाद मुझे एनिमेशन करना आ गई। एक्चुअली आई नहीं, मैंने सीखा बहुत कम था वहाँ पे, लेकिन ये होता है एक डिग्री का प्रोसेस। अब स्किल का प्रोसेस क्या होता है कि भाई आपको चीज़ सीखनी है, या तो आप ऑनलाइन गए या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट में गए, आपने कहा भाई मुझे फ़लाँ चीज़ सीखनी है, मुझे एनिमेशन सीखनी है, मुझे इसमें डिप्लोमा करवा दो। वो आपसे चंद पैसे लेगा, आप डिप्लोमा का आपको छः महीने का एक साल का कोर्स देगा, आपको आप डिप्लोमा कर देंगे, फिर आप अपनी ही रेलेवेंट फील्ड में किसी एनिमेशन हाउस में या फ्रीलांस आप एनिमेशन करेंगे और आपने वो स्किल सीख के, क्योंकि अल्टीमेट गोल जो है वो स्किल का या फिर डिग्री का है कि आपको एक अच्छी जॉब मिल जाए, आप पैसे कमा सकें। अल्टीमेट गोल सबका यही होता है। तो अगर गोल में अगर आप पहुंच रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं स्किल से या पैसे कमा रहे हैं डिग्री से, तो वाई डज इट मैटर। कुछ जॉब्स ऐसी होती हैं जो कि स्किल बेस्ड नहीं होती, जो कि आपको आ, एक चीज़ पढ़ना बड़ी लाजमी है। जैसे आप डॉक्टरी ले लें, मेडिकल की फील्ड ले लें, उसमें अगर आप नहीं पढ़ेंगे, आप सिर्फ प्रैक्टिस करते रहेंगे, स्किल सीखते रहेंगे, तो आप क्वालिफाई नहीं होंगे, क्योंकि this is very very important field जिसमें आपको पढ़ना पड़ता है। आपको पूरी पाँच साल की, ये वाहिद बैचलर जो मुझे लगता है कि जो पाँच साल का है, क्योंकि इसको इतना आपको पढ़ना पड़ता है और पढ़ने के बाद भी आपको फर्दर स्पेशलाइजेशन करनी पड़ती है। आप डिग्री पढ़ते हैं, आप एक प्रोसेस से गुजर रहे हैं उसमें। इसके अलावा जो एम बी ए कर रहे हैं, जो बी बी ए कर रहे हैं, जो बैचलर्स की चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आज तक बहुत कम लोगों को देखा है जो बैचलर्स की दो सेमेस्टर पढ़ने के बाद एक जॉब पर लग गए। लेकिन मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को लिखा है, देखा है जो एनिमेशन में, जो कि फ़िल्म मेकिंग में है, जो कि एडवर्टाइजिंग फील्ड में है, जो कि डिज़ाइनिंग वगैरह करते हैं, वो एक दो सेमेस्टर पढ़ते हैं, अपनी स्किल अच्छी करते हैं, वो प्रैक्टिस करते रहते हैं, घर में ऑनलाइन सीखते हैं, यूट्यूब से सीखते हैं और वो डिग्री ख़त्म करने के साथ साथ जॉब भी कर रहे होते हैं विद अ गुड इनकम। जैसे जैसे उनका एक्सपीरियंस बढ़ते जाता है उनकी तरक्की होती जाती है। तो ये दो जॉब्स हो गई जिसमें आपको स्किल भी आपको समझ में आ गई और डिग्री भी समझ में आ गई। बात करते हैं डिग्री की, जो मैंने डिग्री हासिल की है और मेरा इस बहस व मुबाहिसा में क्या एक इनपुट है। इनपुट, यस, इनपुट मेरा ये है कि भाई मैंने जब डिग्री की चार साल की, जो कि मैंने आठ साल में कंप्लीट की, नहीं नौ साल में कंप्लीट की, उसमें यह था कि भाई जब मैं पढ़ने जाता हूँ तो मैं एक यूनिवर्सिटी में दाखिल होते ही मैं एक पढ़ाई के मोड में आ जाता हूँ या फिर मैं एक इन्वायरमेंट के मोड में आता हूँ कि भाई मुझे यहाँ पे पढ़ना है। जिस तरह आप किचन जाते हैं, आप किचन सोने के दिमाग से नहीं जाते, आप किचन जाते हैं कि आपको कुछ खाना बनाना है यहाँ पे, कुछ वो इन्वायरमेंट के लिहाज से आप ढकते हैं। आप आपने लाउंज में जाते हैं टीवी देखने के लिए, तो आप सोच के जाते हैं टीवी देखना है। तो इसी तरह आप जब घर पे बैठे हुए होते हैं तो आपको वो इन्वायरमेंट नहीं मिलता सीखने का। आप एक यूनिवर्सिटी में दाखिल होते हैं तो हर तरफ स्टूडेंट्स होते हैं, टीचर्स होती है, एक पढ़ाई का इन्वायरमेंट बना होता है। तो आप सोचते हैं हाँ भाई मुझे पढ़ने जाना है, मुझे कुछ सीखने जाना है। आप वहाँ पढ़ते हैं, दोस्तों के साथ बातें करते हैं, आप कैफ़े जाते हैं, फिर आप ख़त्म होता है आप घर जाते हैं, तो आप उस इन्वायरमेंट के बाहर निकलते हैं। कोई भी चीज़ करने के लिए, चाहे वो काम हो या वो पढ़ाई हो या कुछ भी चीज़ हो, आपको उसका इन्वायरमेंट होना बहुत ज़रूरी है ताकि आप उस दिमाग में एडजस्ट कर सकें। आजकल बहुत चल रहा है वर्क फ्रॉम होम, जितने भी ऑफिस के लोग हैं उनको घर से काम करना पड़ रहा है, उनको मुश्किल हो रही है। क्यों? क्योंकि वो उस घर के एनवायरनमेंट में अडॉप्ट नहीं कर पा रहे अपने काम की चीज़ करना, क्योंकि घर में घर के काम होते हैं, घर में घर का एनवायरनमेंट होता है। तो इसके लिए जब आप डिग्री करने जाते हैं तो आप एक इन्वायरमेंट में आते हैं। इसके अलावा एक और जो प्लस पॉइंट मुझे डिग्री का जो मुझे लगा है वो ये है कि आप अपने साथ 25, 30, 40 बच्चे आपके साथ और होते हैं जो आप ही की चीज़ सीख कर रहे होते हैं, आपके साथ ही सीख रहे होते हैं, और आप इनसे डिस्कशन कर सकते हैं। और डिस्कशन करने से आपके आइडियाज़, आपके कॉन्सेप्ट और स्ट्रांग होते हैं। मेरा खुद का एक्सपीरियंस ये है कि मैं जब डिग्री करने जा रहा था तो भाई हमारे होते हैं असाइनमेंट्स। असाइनमेंट्स में आप लोगों के घर जाते हो, शूट्स करते हो, आप लोगों के साथ बैठ के कभी किसी का माया इंस्टॉल नहीं हो रहा था आप उसकी हेल्प करते हो। मैंने पर्सनली ये चीज़ करके बहुत सीखा है, क्योंकि मैं जो है क्लास में टीचर असिस्टेंट भी था, तो मैं जो चालीस बच्चों की क्लास थी उसको मैं सर को असेस करता था, और उसमें फ़ायदा मेरा ये हुआ कि मैं चालीस गलतियों से सीखता था कि भाई ये गलती मुझे नहीं करनी है।
तो एक्सपीरियंस आपका बढ़ता है जब आप लोगों के दरमियान बैठते हैं, आप लाइक माइंडेड लोगों के साथ पढ़ते हैं, उनके साथ काम करते हैं, आपको आइडियाज़ आते हैं, उनके आइडियाज़ आपको मिलते हैं, आपके आइडियाज़ वहाँ शेयर होते हैं। जितना बहस मुबाहिसा होता है उतना आपका दिमाग ग्रो करता रहता है एक्सपीरियंस के बिल्ड पे। एक और फ़ायदा डिग्री का ये है कि मैंने वहाँ पे इकरा यूनिवर्सिटी में सिर्फ एनिमेशन या फिल्म मेकिंग ही नहीं पढ़ी, मुझे वहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाया गया, मुझे वहाँ पे जो है बिजनेस स्किल्स पढ़ाई गई, जो मुझे लगता है कहीं ना कहीं मुझे किसी ने हेल्प की है अपनी फील्ड में सेटल होने में। मैंने वहाँ पे इंटरपर्सनल स्किल्स पढ़ी है जिससे मुझे पॉजिटिव एटीट्यूड ऑफ माइंड का मिला है, मुझे ये सीखने मिला है कि ज़रूरी नहीं कि आप हमेशा प्रिविलेज हो तो आपकी अच्छी चीज़ें हैं, आप दूसरों के जूतों में घुस के भी सोच सकते हैं, मतलब गेटिंग इन the shoes कि वो क्या सोच रहा है, उसने ये बात क्यों बोली। तो ये चीज़ आप जो है उसमें नहीं सीख सकते, घर बैठे बैठे एक सॉफ्टवेयर सीख के वो आप चीज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ फ़ायदा जाता है डिग्री को। अब बात करते हैं स्किल की। स्किल मैंने जब iTeachStuff डॉट पी के जो मेरी वेबसाइट है, शेमलेस प्लग, जब मैंने वो शुरू की तो मुझे वेबसाइट बनाने नहीं आती थी, मुझे सिर्फ पढ़ाने आता था, वो भी एडिटिंग और आफ्टर इफेक्ट्स जो मुझे आता है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आपको पढ़ना है तो आप जा सकते हैं। खैर, तो जब मुझे वो नहीं आता था तो मैंने वेबसाइट लोगों से बनवाई। मेरा पूरा एक साल वेस्ट हुआ लोगों से वेबसाइट बनवाने में, क्योंकि वो मुझे आ, वो अपना काम करके दे रहे हैं, वो चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही है और फिर बड़े मसले हो रहे थे। तो मैंने ये सोचा कि यार ये मैं खुद ही कर लेता हूँ, जब सीख जब बता रहे हैं कि भाई स्किल सीखो तो खुद ही क्यों नहीं सीख सकते वेबसाइट बनाना। मैंने जो है सर्च शुरू किया, शॉपिफाई वगैरह में देखा, शॉपिफाई की वेबसाइट डिस्कवर की, सलमान पारिक ने मुझे हेल्प की, हमने चीज़ों को बनाया, चीज़ें की करते करते करते, और ये चीज़ मैंने खुद सीखी। लेकिन ये मुझे बहुत वक्त लगा खुद सीखते सीखते सीखते, कभी यूट्यूब से सीख रहे हैं, कभी कोई और वेबसाइट से सीख रहे हैं, कभी कहीं पैसे दे के सीख रहे हैं, कभी किसी को फ़ोन कर रहे हैं, तो प्रोसेस काफ़ी लंबा हो गया था। और मुझे ऑनलाइन सीखने में ये मसला हो रहा था कि भाई मैं शुरू कहाँ से करूँ, एंड कहाँ पे करूँ। मतलब मुझे अगर सपोज़ करें कि मुझे अपनी वेबसाइट पे एक आ, पैसे लेने का तरीका लगाना है तो वो मैं किस तरह लगाऊँ, और मैं अगर यूट्यूब में सर्च करता हूँ तो हज़ारों Tutorial हैं, तो मैं किसको देखूँ, कौन ऑथेंटिक है, कौन मुझे सही इन्फॉर्मेशन दे रहा है, कौन मुझे लंबा रास्ते में भेज रहा है, तो वो जानना बड़ा मुश्किल था। तो स्किल हासिल करना ऑनलाइन फ्री जो है ना बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर मैंने एक वेबसाइट थी स्किल शेयर डॉट कॉम, वहाँ मैंने एनुअल सब्सक्रिप्शन ली कोई साठ सत्तर डॉलर की, तो उससे फ़ायदा ये हुआ कि मुझे पता है मैं पैसे दे रहा हूँ, उनको भी पता है वो पैसे ले रहे हैं मुझसे, तो मुझे वो अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि भाई ये चीज़ शुरुआत है, अगर आपको वेबसाइट बनानी तो यहाँ से शुरू करो और यहाँ तक ख़त्म हो जाएगा आपका काम। यूट्यूब में ये होता है कि आपने शुरू यहाँ से किया, यहाँ पे आपके दस बारह वीडियो सजेशन आ रही है, आपने ये किया, आपने इसके नेक्स्ट में नहीं गए, आप किसी और के नेक्स्ट में गए, तो आप बिल्कुल जंबल अप हो जाता है। तो डिग्री जो है आपको एक प्रॉपर स्ट्रक्चर करिकुलम देती है और स्किल आपको जब खुद सीखते हैं तो थोड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। तो स्किल अगर आप कहीं से सीख रहे हैं, ऑनलाइन सीख रहे हैं, तो आपको ज़रा मसला हो सकता है, लेकिन अगर आपने किसी इंस्टीट्यूट से, अपने किसी दोस्त से, अपने किसी ऑनलाइन टीचर से सीख रहे हैं तो आपका इसमें फ़ायदा ये है कि आप फ़ौरन एक तो सीख जाएंगे बगैर किसी चार साल अपना जो है वो इन्वेस्ट किए हुए। लेकिन आपको जो यूनिवर्सिटी का एनवायरनमेंट है, जो आपके पीयर एजुकेशन जिसको हम कहते हैं आपस में, वो जो है वो आप सही नहीं हो सकता आपका, वो आपको पीयर एजुकेशन आपको यूनिवर्सिटी में जाके ही मिल सकता है। तो ये लंबी डिबेट I hope कि आपको समझ में आया हो कि भाई स्किल की क्या फ़ायदे हैं और डिग्री के क्या फ़ायदे हैं। मेरी ही एग्जांपल को आगे लेके चलते हैं कि भाई मुझे अब लग रहा है कि मुझे मार्केटिंग सीखनी चाहिए, ऑनलाइन मार्केटिंग। तो मैंने सोचा कि आईबीए में कोर्स हो रहा है, मैं वहाँ जाके करूँ, वो जाके करूँ, बट वही डिग्री मुझे जो है, अगर मुझे स्किल ऑनलाइन सीखनी पड़ रही तो मुझे लोगों से बात करनी पड़ रही, लोगों से फ़ोन करना पड़ा कि भाई मुझे बताओ, मुझे सिखाओ, ये करो वो करो। तो यूनिवर्सिटी में जो मैं मिस कर रहा था कि भाई लोगों से इंटरेक्शन, वो स्किल में आपको लोगों को फ़ोन करना पड़ता है क्योंकि वो लाइक माइंडेड पीपल नहीं होता। आपको कोई दूसरा बंदा जो है वो आपको नहीं, ये ऑनलाइन मार्केटिंग नहीं सीख रहा होगा, तो आपको लाइक माइंडेड पीपल का मुझे मसला हो रहा है कि भाई मुझे वो चीज़ मिल नहीं रही, तो शायद मैं किसी यूनिवर्सिटी में जाके वो उसका एक डिप्लोमा कर लूँ भाई, या फिर किसी इंस्टीट्यूट में एक डिप्लोमा कर लूँ जहाँ पे मुझे एक उस्ताद हो जो मुझे बताता रहे कि भाई ये चीज़, ये चीज़, ये चीज़ आपने सीखनी है। तो ये चीज़ है। आते हैं कंक्लूजन की तरफ। डिग्री और स्किल में हमें लड़ना नहीं है कि तुम डिग्री वालों ने पैसा ज़ाया किया है, तुम स्किल वालों घर पे बैठ के सीख गए तो हमें इतना, हमने आते हमने इतना चार साल पढ़ा है। नहीं भाई, मुझे पसीना आ रहा है because हाँ एसी नहीं है यहाँ पे। खैर, तो आपने लड़ना नहीं है इस पर, आपने जो है आपको खुद देखना है कि भाई काफ़ी लोग ने जो घर बैठे बैठे सीख के अब माशाल्लाह बहुत अच्छी जॉब्स पे लग गए हैं। काफ़ी लोग डिग्री लेके भी जॉब नहीं हासिल कर सके, काफ़ी लोग जो है वो डिग्री लेके बहुत आगे पहुंच गए हैं, कुछ लोग जो है वो स्किल लेके भी घर पे इतना आगे नहीं बढ़ पा रहे। तो वो आपको खुद बैलेंस देखना पड़ता है। अगर आप बहुत डेडिकेटेड हैं और आप घर पे बैठ के भी सीख सकते हैं तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। यूट्यूब है और बाकी तमाम बहुत सारी वेबसाइट हैं जहाँ पैसे दे के आप सीख सकते हैं। आपको बस सीखना आना चाहिए। इस पर लड़ने की बात नहीं है भाई यार क्या डिग्री क्या स्किल, आपको सिर्फ चीज़ समझ में आनी चाहिए कि भाई ये चीज़ मुझे सीखनी है और मुझे अगर मेहनत करनी है, क्योंकि आपको एक तो रिसर्च पढ़ना खुद पड़ेगा, डिग्री वाले भी आपको दिमाग में खोल के डाल नहीं रहे, वहाँ भी पढ़ना है, स्किल में भी दिमाग कोई खोल के डाल नहीं रहे, वहाँ भी खुद ही पढ़ना है। आपको डिग्री में आपका फ़ायदा ये है कि आपको साथ साथ आपके लोग हैं जो आपके साथ साथ एक ही चीज़ पढ़ रहे हैं। ऑनलाइन आपको कुछ लोग फोरम में मिल जाएंगे, कुछ लोग आपके दोस्त होंगे, कुछ लोग आपके कहीं और मिल जाएंगे अगर फेसबुक वगैरह में, Facebook ग्रुप्स में, कि जिसमें आपको एक इंफॉर्मेशन, कलेक्टिव इंफॉर्मेशन जो कि सेम माइंडेड पीपल हैं वो आपको बता सकते हैं। तो ये चीज़ है। अब डिसाइड आपने करना है कि आपके लिए क्या बेटर है, डिग्री है या फिर स्किल है। लड़ना नहीं है, बस एंजॉय करना है जर्नी को। And I think that's it. So I hope कि आपने कुछ सीखा हो, कुछ प्रोडक्टिव हुआ हो, and see you in the next video.